दोस्तों आज फिर एक नहीं वीडियो में आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे HDFC Millennium Visa debit card के बारे में क्या हमें इसमें airport launch axis मिलता है नहीं मिलता है मिलता है क्या condition है क्या charges है तो चलिए वीडियो दोस्तों ये है Millennium Visa Signature HDFC की तरफ से ये card हमें provide होता है और इस पर फिरी launch axis का मतलब यह है आपको सबसे पहले मैं दिखा ही देता हूं यह रहा for complimentary airport launch axis annually easily 3 months में per launch axis हमें इसमें देखने को मिल जाता है और charges का zero है कोई charges ही नहीं और शायद I think बस two rupees only cut होता है पर launch axis जब आप इसको swipe करेंगे वहाँ तो two rupees पर launch axis इसका cut होता है और दोस्तों ये इतनी बहतरीन चीज़ है ना free launch axis हम लोगों को जादा पता नहीं होता है हमें एर्पोर्ट पर जब check-in करते हैं तो two three hours four hours five hours भी कभी-कभी बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं तो आप बोर होते रहते हैं बाहर बेटे के और कभी breakfast नहीं किया होता है लंच या डिनर जो भी प्यास लगती है पानी केरी नहीं कर पाते हैं जो भी प्रॉल्म होती है उस टाइप पे तो हम आप से परचेस भी नहीं कर पाते हैं क्योंकि बहुत कोस्क्ली होता है तो आप एजिली फिर लॉंच लें अगर आपके पास मेलीनियर विजा सिगनेचर कार्ड है आप अराम से लॉंच एक्सिज लें महाँ पे प्लाजा प्रेमियम लॉंच ऐसे करकर के बहुत सारे लॉंच होते हैं बने हुए मैं आपको इसके निन पर भी दिखा दूँगा तो आप महाँ पे लॉंच लें अराम से रेस्ट लें और आपको जो भी नीड है जो भी आपको खाना है पीना है आप अराम से उसको लें कोई दिक्कत आपको नहीं होगी आप ब्रेकफास्ट लें अकर मॉर्णिंग का टाइम है अफ्टरनू लंच या डिनर स्नेक्स या वाटर बोटल लें आप बिसलिरी लें या कॉफी ग्रिन टी आप कुछ भी एजिली ले सकते हैं कोई प्रोल्म आपको नहीं होगी कोई आपको मना नहीं करेंगा बहुत अच्छा ट्रीटमेंट दिया जाता है वहाँ पर जो ये बड़े प्राइवेट बैंक्स होते हैं जैसे HDFC है या क्या किय है और ये बड़े बैंक एक्सिस बैंक हैं जो भी प्राइवेट बैंक होते हैं बहुत अच्छी फैसिलिटी समय देते हैं तब इनका चार्चे जादा होता है तो अगर आपके पास ये कार्ड है तो आप इसको एजिली ले सकते हैं और इतना ही हम ट्रावल करते हैं रेगु जिसे आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कैसे लेते हैं क्या करते हैं और बाकी किस स्टेट्स में होता है किस कंट्री में होता है तो दोस्तों ये इंडिया की सभी स्टेट्स में हैं यूपी, यूके, एमपी और डेली, एहमदबाद, हर कहीं ये सब कुछ मिलेगा जह करते हैं out of country या domestic या इस state से उससे आपका regular traveling है तो आप squad को बिलकुल लें compulsory लें आपका बहुत फाइदा होगा इससे तो दोस्तों मैंने ये new account open किया था आप online भी कर सकते हैं खुद self और bank bank visit करके भी ब्रांच में जाके भी आप इसको एजिली खुलवा सकते हैं तो वही था इसका 10,000 टुपीज में में एकाउंट खुला था 10,000 रुपए फिक्स डिपोसेट वो कर लेते हैं ऐसा security money आप अगर उसको urgent निकालना चाहिए निकाल सकते हैं लेकिन चार्ज करता है उस पर तो आप उसको नहीं निकालने तो बेटर है तो 10,000 रुपीज में में एकाउंट खुला था और documents कुछ नहीं बस या तो driving license या अधार card और pen card तीन documents हो आप उनको ले जाए जैरोक से ले जाए या original ले जाए वो आपका hand to account खोल देते हैं 2-3 days working होता है उसके बाद आपको card मिल जाता है checkbook, passbook मिल जाती है easily आपके current address पर वो आ जाता है जो आपको permanent address होता है home address तो यह उसका charges है और यह इसका process है बहुत easily आप उको अगर और detail में जानना है तो आप मुझे comments करें तो मैं आपक अच्छे से बताऊंगा और इसका एक बहुत अच्छा फाइदा यह भी होता है Amazon, Philip card, Snapgills, Mintra, card पर ओफर भी बहुत अच्छे मिलते है HDFC के लिए यह mobile purchasing, electronics purchasing बहुत अच्छे अच्छे उफर मिलते हैं 5% off, 7% off यह 4,000 instant discount क्योंकि private bank है अच्छे उफर देता है आप इसको easily card को ले सकते हैं और इसका फाइदा उठा सकते हैं तो अगर किसी के पास यह card है आपके friends, relatives हैं उनको पता नहीं है वो traveling करते हैं abroad या domestic इस state से दूसरी तो आउनको वीडियो शेयर करें उनको इस चीज के बारे में बताएं जो वो इस card का फाइदा उठा सके free launch access ले सकें तो आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दे चैनल को सब्सक्राइब कर दे